Guys welcome back to my channel once again. तो फ्रेंड ये उत्तराखंड है, यहाँ पर आ, हमारे राजनेताओं के द्वारा इस तरह से अजीब अजीब घटनाएँ होती हैं कि जिनको आप आ, देखते हैं, पढ़ते हैं तो आपकी जो आँखें हैं मतलब चौंधिया जाती हैं। फिर आप ये सोचते हैं कि इतने बड़े राज्य में ऐसे बुद्धिजीवी कहीं नहीं आपको मिलेंगे। ताज़ा उदाहरण मैं आपको बता रहा हूं कि पेय जल निगम में 2005 में असिस्टेंट इंजीनियर और जूनियर इंजीनियर के आरक्षित पदों पर जो भर्ती हुई थी उसमें जो है एक और मामला निकल के सामने आ रहा है। मामला क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जल निगम में जूनियर असिस्टेंट इंजीनियर और जूनियर इंजीनियर के आरक्षित पदों पर राज्य के, यहाँ पर आप देख सकते हैं राज्य के बाहर के लोगों को नौकरी दी दी गई, लेकिन ऐसा रूल नहीं है। वो रूल क्या है वो भी हम आपको यहाँ पर बताएंगे। तो फिलहाल यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 2005 में हुई भर्ती में यह गड़बड़ी सामने आया है। शासन ने इस मामले में जांच बैठा दी गई है। फिलहाल ये जांच से ये साफ हो गया है कि बड़ी संख्या में एससी, ओबीसी, महिला कोटे में यूपी, बिहार, दिल्ली के लोगों लोगों को नौकरी दे दी गई, बावजूद इसके कि जल निगम मैनेजमेंट के इस मामले में सुर नरम रहे। एमडी के अनुसार उन कैंडिडेट्स का कहना है कि 17 साल नौकरी करने के बाद इस तरह की कार्रवाई करना उचित नहीं है। आप क्या सोचते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में बताना जरूर। फिलहाल क्योंकि ये हमारे राजनेताओं की विफलता है कि यहाँ का युवा आज भी बेरोजगार है। कारण यही है कि इन्होंने अपनी ही बात जो है अपने लोगों को बैकडोर से भर्ती कराया है पहले भी और आज भी यही होता आ रहा है। उसके अलावा यहाँ पर जानते हैं कि नियम क्या है। नियम ये कहता है कि उत्तराखंड में आरक्षित पदों पर नियुक्ति को लेकर जो नियम है उसके अनुसार राज्य के आरक्षित पद यानी कि एससी, एसटी, ओबीसी जो भी है, पूर्व सैनिक और विकलांग के समेत जितने भी पद आरक्षित होते हैं उसमें केवल और केवल उत्तराखंड के ही कैंडिडेट उसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर उसमें अगर कोई कैंडिडेट नहीं मिलता है तो वो पद खाली छोड़ दिए जाते हैं। लेकिन सोचिए 2005 की भर्ती में इतना कुछ कांड हो गया कि खाली पद न छोड़कर बाहर के राज्यों यानी कि यूपी, बिहार और दिल्ली के लोगों को यहाँ पर जो है नौकरियाँ दे दी गई। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो एमडी है उनका क्या कहना है कि किसी भी अभ्यर्थी में के नियुक्ति के समय गलत दस्तावेज नहीं दिए, आ, सभी ने अपने वास्तविक डॉक्यूमेंट दिए। नियुक्ति के समय इन दस्तावेजों की पड़ताल का जिम्मा नियुक्ति समिति के पास था। यदि उसने पड़ताल नहीं की तो यह गलती अभ्यर्थियों की नहीं है। सोचिए सोचिए, मतलब एक तो आपने गलती की, ऊपर से आप सीना जोरी कर रहे हो। सोचिए, आगे बढ़ते हैं। उन्होंने कहा कि अब सत्रह साल की सेवा के बाद इन्हें बाहर किया जाना औचित्यपूर्ण नहीं है। चूंकि मामला नीतिगत है इसलिए सभी साक्ष्यों को पूरी रिपोर्ट शासन को भेजी जा रही है। जो भी अंतिम निर्णय लेना होगा वो शासन स्तर पर लिया जाएगा, एमडी का कहना है। तो सोचिए, आप उत्तराखंड के होते हुए आपको नौकरी नहीं मिलती है, लेकिन कोई बाहरी राज्य का आके यहाँ पर नौकरी ले जाता है। तो ये तो हाल है हमारे उत्तराखंड का। आप क्या सोचते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ज़रूर। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो, कमेंट कर दो, सब्सक्राइब कर दो। ये वीडियो और लोगों तक भी पहुँचनी चाहिए ताकि लोगों को मालूम हो कि उनके राज्य के नेता किस तरह से कांड करते हैं।